नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल टेक्निकल Solution में। तो दोस्तों, अगर आपके पास डिश टीवी का कनेक्शन है और उसके Signal अगर लॉस्ट हो गए हो तो आप इसे किस तरह से वापस ला सकते हैं, ये हम आज के वीडियो में आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको ये सेट फाइंडर नाम का ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके लेना है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। तो मैं अभी इसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है। तो चलिए मैं इसे ओपन करके लेता हूँ। तो दोस्तों इसे ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक पेज आएगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्टार्ट का टैब मिलेगा, आप उसे प्रेस कर दीजिए, एड्स को स्किप कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आप पहली बार ऐप यूज़ कर रहे हो तो आपको यहाँ पे सारी परमिशंस को अलाउ करके लेना है। तो मैं यहाँ पे सारी जो परमिशंस है उन्हें यहाँ पे अलाउ करके लेता हूँ। तो दोस्तों उसके बाद आपको इस ऐप को यूज़ करने से पहले सबसे पहला काम ये करना है दोस्तों कि आपको अपने मोबाइल का जो लोकेशन या जीपीएस का जो ऑप्शन है उसे यहाँ पे ऑन करके लेना है, क्योंकि इसे ऑन किए बिना आप इस ऐप से आपके dish की सेटिंग यहाँ पे नहीं कर पा सकते। तो मैं इसे यहाँ पे ऑन करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस यहाँ पे आएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले वाला Satellite finder का जो ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों इस तरह का एक पेज आपके सामने यहाँ पे आने वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको थ्री स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो स्टेप नंबर वन है चूज़ सैटेलाइट। तो यहाँ पे हमें स्टेप नंबर वन में सैटेलाइट चूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे चूज़ सैटेलाइट पे क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने बहुत बड़ी सैटेलाइट्स की लिस्ट यहाँ पे आने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें आज डिश टीवी का सेटिंग करना है, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे एन एस एस सिक्स नाम का satellite set करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एन पे जाता हूँ, तो मुझे यहाँ पे एन एस एस सिक्स मिल गया है, तो इसे मुझे सिलेक्ट करके लेना है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे नीचे एलिवेशन और एजीम्यूट ये दोनों सेटिंग मिल गए। तो हमारा जो दो नंबर का सेटिंग है एलिवेशन सेट करना, हमें एलिवेशन मिला है 59 डिग्री, तो ये हमें सेट करना पड़ेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने dish के पिछले हिस्से में जो मेजरमेंट मिलते हैं वहाँ पे आपको जाना होगा और यहाँ पे आपको 59 डिग्री इतना एंगल मेंटेन करके अपने dish को यहाँ पे टाइट करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका एलिवेशन का सेटिंग यहाँ पे पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद हमारा सबसे लास्ट वाला और थ्री नंबर का सेटिंग है एजीम्यूट का सेटिंग। तो आपको यहाँ पे एजीम्यूट मिल रहा है 130 डिग्री। तो इसे सेट करने के लिए आपको यहाँ पे पूरा ध्यान से वीडियो देखना पड़ेगा। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल को इस तरह से अपने हाथ में लेके एग्जैक्टली अपने dish के ऊपर खड़े रहना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपका मोबाइल यहाँ पे पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल हो। अगर आपका मोबाइल पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल नहीं होगा तो ये आपको एक्यूरेट डायरेक्शन नहीं दिखाएगा। तो मैं अपने मोबाइल को पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल रखता हूँ और मुझे यहाँ पे 130 ये एजीम्यूट सेट करना है। तो इसके लिए मुझे यहाँ पे जो ग्रीन कलर का सैटेलाइट का जो साइन दिख रहा है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। तो ये जो ग्रीन कलर का जो सैटेलाइट का साइन है उस साइन को इस एरो के साथ मैच करना पड़ेगा। तो इसके लिए मुझे अपने मोबाइल को राइट में रोटेट करना पड़ेगा। तो जैसे मैं अपने मोबाइल को राइट में रोटेट करता हूँ ये एरो इस सैटेलाइट की ओर बढ़ रहा है और जहाँ पे ये दोनों मैच हो जाते वही हमारे dish की एग्जैक्टली डायरेक्शन यहाँ पे होने वाली है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा सैटेलाइट का साइन और हमारा एरो मैच हो गया है, तो यही हमारी एग्जैक्टली सही डायरेक्शन होने वाली है। तो अभी आप हमारे dish की डायरेक्शन देख लीजिए, मेरा dish अभी वर्किंग कंडीशन में है, इसलिए ये ऐप हमें जो डायरेक्शन दिखा रहा है वो यहाँ पे बिल्कुल सही दिखा रहा है, क्योंकि हमारे dish की डायरेक्शन और इस ऐप की डायरेक्शन यहाँ पे बिल्कुल मैच हो रही है। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे पोलराइजेशन का सेटिंग एक करना पड़ेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने एल को यहाँ पे धीरे धीरे से राइट साइड में रोटेट करते जाना है और यहाँ पे जहाँ पे भी आपको हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी मिलती है वहाँ पे आपको अपने एल को सेट करके लेना है। उसके बाद आपके dish के सारे सिग्नल्स और सारे चैनल्स यहाँ पे आ जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।